कुछ SCPs ऐसे होते हैं जिनको explain करने में हमें खुद डर लग जाता है उन सब SCPs में से एक है SCP-783 ओक्सपोर्चर इंग्लेंड के टैम्बी नामा के गाउं में SCP-783 अपने अगले शिकार की तलाश में घूम रहा है ये लेडी SCP-783 की एक विक्टम है ये लेडी घर पर अकेली थी क्योंकि इनका हस्बन किसी काम से टाउन गया था ये लेडी हर एक दो दिन बाद लोकल बिल्डर को बुलाती थी क्योंकि हर रात पता नहीं क्यों उनके घर के वाल्स पर क्रैक्स आ जा रहे थे एक रात जब वो टीवी देख रही थी तो उनको कुछ अजीब आवाजे सुनाई देने लगी ये आवाज एक ग्राउन फ्लोर से आ रहे थी ऐसा मानो जैसे कोई उनके घर के अंदर घुस आया हो और अब वो घर के इधर उधर खोम रहा हो अचानक उस लेड़ी का हाथ पे तेड़ा मेरा होने लगा उनके साथ ही उनका घर भी बैंड होने लगा वो लेड़ी जोर जोर से चिल्लाई पर जल्दी उनकी आवाज चुप हो गई जब उनका पूरा शरीर तेड़ा मेरा हो गया SCP-783 हर बारा साल में एक बार आटम और विंटर सीजन में टैंबी विलेज के लोगों को हांट करता है SCP-783 का हांटिंग पिरियेड करीब 70 टेज तक रहता है इन 70 टेज पे वो उन घरों में हमला करता है जहां बस एक ही इनसान हो और वो सिर्फ सूरज ढलने के बाद ही हमला करता है SCP-783 के विक्टिम्स की बॉडिस तेड़ी मेड़ी और लंबी हो जाती है अटापसी करने पर ये पता चला कि इस क्रूकिट प्रोसेस के दौरान विक्टिम्स की हट्टिया तूट जाती है फिर वापस जॉइन भी हो जाती है इस भयानक एंटिटी के कई विक्टिम्स जिन्दा है उन्हें पास के एक हॉस्पिडिल में रखा गया है जहां उनके ट्रीटमेंट के साथ-साथ उनके बिहेवियर्स पर कड़ी नजर रखी जाती है क्योंकि इस हॉस्पिडिल को SCP फाउंडिशन ने खरीद ले हॉस्पिडिल में अभी करीब 27 पेशेंट्स है हर कोई का या तो पूरा बॉडी पैरलाइस्ट है या फिर वो परसिस्टन्ट वेजिटेटिव स्टेट में चले गए एक विक्टम का एक हार 2.4 मीटर लंबा पाया गया वही दूसरे का 12.5 मीटर अब तक टेंबी गाउ के आल्मोस्ट सारे लोगों को इस बात की खबर लग चुकी है कि एक क्रूकेड मैन है जो ऐसा कर रहा है कोई भी स्टेप उठाने से पहले रीसर्चर्स जल्दी से लग गए इस खोज में ताकि कुछ तो मिले कोई इन्फोर्मेशन, फोटो, कोई हिंट क्योंकि उनको कुछ नहीं पता कि उनके सामने जो ये मुसीबत है ये क्या है, क्यासा है और इसके क्या capabilities हो सकते हैं दिन रात ढूनते ढूनते रीसर्चर्चर्स के हाथ आया तो बस एक local nursery rhyme और rhyme ये है अब तक ऐसे भी foundation ने बहुत research कर लिया था मगर कोई satisfying result नहीं मिला तो बारी थी एक धोस कदम उठानी की टेस्ट के लिए उन्होंने एक T-class personal को चुना SCP-783 के active period के एक महिने पहले ही SCP Foundation ने उस village में एक घर खरीदा और उस D-class personal D-209 को उस घर में रहने को कहा साथ ही घर के हर rooms में video और audio equipments लगाए गए ठीक 43 days बात एक राज जब D-209 बेट पे लेट के एक novel बढ़ रहा था तो उसे first floor से scratching की आवाज सुनाई थी कैमराज में SCP-783 record तो नहीं हुआ लेकिन जैसे जैसे वो move कर रहा था footage में एक अजीब distortion दिख रहा था धीरे धीरे footage की picture quality खड़ाब होती है वही दूसरी तरफ D-209 अपने window को खोलने का try कर रहा था पर वो खुला ही नहीं recording में ये दिखाई दे रहा था कि SCP-783 D-209 के room की तरफ बढ़ रहा है वही D-209 night stand से lamp उठा कर जोड़ जोड़ से window पर मारने लगा window तो नहीं खुला लेकिन दर्वाजे पे किसी के दस्तक की आवाज सुनाई दी D-209 टर्स से पुरा काब उठा कान है कान है D-209 ने पूछा मगर कोई जवाब नहीं आया फिर उसने control team से पूछा कि क्या वो किसी को भेजे है मगर radio पूरा silent था lastly D-209 ने हिम्मत करके दरवाजा खोल दिया control team उसे contact तो कर रहे थे पर घर के अंदर वो equipment काम ही नहीं किये दरवाजा खुलते ही D-209 जोर से चिलाया उसके चिलाते ही घर के सारे बल्स फूट गए घर के बाहर के lights भी जैसे ही camera संधेरे को adjust कर लेते है हमें D-209 दर्च से चिलाते हुए नजर आता है उसका body भी cricket हुने लगा D-209 तेजी से भागी रहा था के bathroom के सामने जाते ही वो गिर गया उसने चिलाते हुए कहा कि उसका पै टूट गया D-209 उन सभी को गालिया बग रहा था जो camera's के थूर उसे देख रहे थे SCP-783 उसके पास ही मंडरा रहा था D-209 ने यकीनन उसे देखा होगा भागने की कोशिश में D-209 सीडियों से नीचे गिर गया और उसके बाद वो थोरा भी भागने की कोशिश नहीं कर पाया उसका body stretch होते गया और अचानक SCP-783 ने उसको कीचा अंधेरी की ओर इसके बाद D-209 की बजचीके ही सुनाई दी जो सुबह 4 बजे 27 मिनिट में शान्त हो गया जब D-209 के साथ ये सब हो रहा था तब SCP-783 के पहले विक्टिम्स जो हॉस्पिडल में है उनको अचानक दौरा पढ़ने लगा कुछ दिनों बाद SCP-Foundation को रिपोर्ट मिला कि उस विलेज के एक जगे में उन्हें शायद कुछ मिल सकता है रिसर्चर्स गारी लेके उस लोकेशन तक पहुची रहते के तबी उनको गाओ के लोगों ने रोक लिया लोगों की भीर इस बात से गुसा थी कि अभी तक अभी तक कोई भयांकर इंसिडेंस को रोक क्यों नहीं पा रहे उनका गुसा करना जायस था पर कई रिक्वेस्ट के बाद भी जब भीर हटी नहीं रही तो उपर हवा में फायर किया गया जिसके बाद लोग सब भाग गये उस स्पॉट पे पहुचने पर रिसर्चर्स ने धेर सारे लंबे क्रूकेट उंगलिया देखे कुछ लोगों को खुदाई करने बुलाया गया करीब शाम तक खुदाई चला फिर जो सामने आया वो बिलकुल रूह हिला देने वाला था धेर सारे सिपी 783 के विक्टम्स के लाशे उस घड़े के अंदर मिले इतने सारे डेट बॉडिस को देख हर कोई हैरान था वो सारे बॉडिस उल्टे थे उनके बस पैर ही दिख रहे थे टोटल कितने बॉडिस होंगे ये कह पाना बहुत मुश्किल था रिसर्चर शांती से उस घड़े को इन्विस्टिगेट कर रहे थे क्योंकि उनको क्या ही बता था कि वो सबसे बड़े खत्रे के सामने मंदरा रहे थे एक रिसर्चर डेट बॉडिसे टिशू सेंपल लेने के लिए घड़े के सामने गए के तभी वो उन लाशों के बीच गिर गए वहाँ गिरते ही वो ऐसे अंदर घुज गए जैसे वो किसी दलदल में गिर गए हो कुछी सेगेंस में वो रिसर्चर कायब एक एजन खुद को रसी से बांध कर जल्दी से गड़े में रिसर्चर की तलाश में कूद गई कुछ मिनिट्स बाद जब एजन ने सिगनल दिया तो उनको गड़े से बाहर सेफली निकाला गया एजन को ऐसी धरीवी देख उनको फॉरन बेस पे लाया गया जहां उन्होंने बताया कि वो नीचे जाते जाते अचानक सब उल्टा हो गया वो तो नीचे जा रही थी मगर बाद में उनको चड़ कर बहार निकलना पड़ा बहार निकलते ही उनके होश उड़ गए उन्होंने देखा कि गटे के दूसरी तरफ एक दुनिया है जहां हमारी दुनिया जैसे दिखने वाले घर, रास्ते, पेड़ सब है पर दूर दूर तक कोई भी इंसान या जानवर कुछ नहीं दिखा ये सब बताने के बाद वो एजन्ट टेंपोरियरी लीप पे चली गई एक्सपर्ट्स, रिसर्चर्स और एजन्स की एक मीटिंग बिठाई गई जिसमें ये डिसीजन लिया गया कि वो एक D-Class परसनल को उस दूसरी दुनिया को एक्सप्लोर करने भेजेंगे इस काम के लिए D-2172 को चुना गया D-2172 को वीडियो और आडियो रिकॉर्डिंग एक्सप्लोर करना है D-2172 को क्रैन की मदद से नीचे भेजा गया करीब 8 मीटर नीचे जाने के बाद D-2172 ने कहा कि वो कनफ्यूस हो गया है कि वो नीचे जाए या उपर कुछ देर एजिन्स से बात करने पर उसे समझ आया कि उसने इंवर्शन ओफ ग्रैवेटी को एक्सपीरियन्स किया जब वो दूसरी दुनिया में पहुचा तो उसने देखा कि आस्मान पूरा घने काले बादलों से ठका हुआ है वो दूसरा जगह पूरा हूबा हूँ टैमवी विलेज से मिल रहा था थोरा बहुत रास्तों और घरों को देखने के बाद डी-2172 को मिट्टी का सेंपल लेने को कहा गया इस डी-कलास परसनल को फिर ओडर दिया जाता है कि वो मेयर के कोटेज को एक्स्टोर करे और उस रिसर्चर की खोज करते रहे डी-2172 ने मेयर के दरवाजे को खट-कटाया पर कोई रिस्पोंस ना मिलने पर वो खुद अंदर चला गया घर को एक्स्टोर करने पर उसे एक वाल पर एक ड्रोइंग मिला वो एक हुमेन फिगर का ड्रोइंग था जिसे शायद चारकुल से बनाया गया था डी-2172 को उस ड्रोइंग को इंस्पेक्ट करने को कहा गया पर उसको अजीब बेचैनी सी होनी लगी तो बिना उस ड्रोइंग की जाच किये वो मेयर के घर से निकल गया उसके बाद वो बहुत टाइम तक घुमा कई घरों को एक्स्प्लोर किया उस दोरान उसे स्ट्रेंग चीज़े देखने को मिली जैसे की सिंक में खून, चाकू और साथ ही उस मिसिंग रिसर्चर के एक दो सामान इतना अफजर्व करने के बाद उसे मॉनिटर कर रहे एजंस और रिसर्चर्स को इतना समझ आ गया कि अब उस रिसर्चर के जिन्दा रहने की उमीद उन्हें नहीं करनी चाहिए D-2172 टैंबी विलेज के बाहर चला जाता है मगर दो किलोमेटर चलने के बाद वो ये गौर करता है कि वापस वो टैंबी के स्टार्टिंग पॉइंट में ही पहुँच गया है जहां सामने मेयर का कोटेच है D-2172 टर और कन्फूजन से पागल होकर वापस लोटने का रास्ता डून रहा था कि तब ही उसने देखा कि एक विक्टिम को लंबा गर के बांदा गया है ताकि रास्ता ब्लॉक हो जाए D-2172 ने उस पर फायर किया पर उस विक्टिम का कोई रियक्शन नहीं था डर के मारे वो जंगल की ओर भागने लगा उसने किसी की नहीं सुनी और भाग कर एक बड़े पत्थर पर बैट गया जहां उसने अपने गण को रिलोड किया और शान्थी से एक MRE खाया MRE मतलब meal ready to eat तो बस निकालो और खा जाओ अचानक D-2172 ने देखा कि तूर से एक पेर उसके करीब आ रहा है जब वो ट्री उसके एकदम नजदीक पहुचा तब उसने देखा कि वो कोई ट्री नहीं है बलकि वही researcher है जिनको ढूनने D-2172 वहां गया था वो researcher अब एक giant monster जैसा दिख रहा था D-2172 को देख वो चिलाया और उसको पकड़ने की कोशिश करने लगा अपनी जान बचाते हुए D-2172 भागा और researcher पर fire भी करते रहा पता नहीं क्यूँ पर D-2172 के video equipments काम करना बंद हो गए फिर बस उस researcher की चीके ही सुनाई दे रही थी कुछ घंटों बाद घटे से रसी को कीचा गया कि सिगनल था कि D-2172 जिन्दा है और उससे बाहर आना है जब रसी को कीचा गया तो D-2172 का हाथ नजर आया मगर जैसे जैसे उसको कीचा गया D-2172 का हाथ स्ट्रेच होते गया और फिर ग्रिप छुटने के वज़े से उसका हाथ डेट बोडिस के अंदर घुज गया इस हाथसे के बाद जो भी exploration किये गए उनको reports में नहीं ढाला गया SCP Foundation आज भी 10B पर नजर रखे है लेकिन SCP-1529 की ही तरह वो SCP-783 को भी contain नहीं कर पाए